ये जो बेकला की पत्ती है, ये हमारे बुज़ुर्ग बताते हैं और गांव के भी लोगों के पास जाते हैं हम लोग, जब खांसी वांसी ज़्यादा होती है तो ये लोग बताते हैं कि ढाई पत्ती इसकी लेके हल्का सा कुनकुना करके इसको मुंह में रख के चूसने से खांसी से संबंधित रोग बहुत जल्दी आराम मिलता है। ये बेकला की पत्ती है और ये हमारे बुज़ुर्गों ने बताया है कि इसकी ढाई पत्ती हल्का सा गर्म करके लेने से सर्दी खांसी में बहुत जल्दी लाभ मिलता है। और ये कई लोग इसको इस्तेमाल कर चुके हैं, तो लोग मंगाया है तो हम इसको लेने आए यहाँ भेड़ा घाट में। भेड़ा घाट सरस्वती घाट के पास ये मिली हमको और ये हम लोगों को इस तरीके से ला ला के देते हैं और इसके बारे में जानकारी देते हैं कि इसका उपयोग जितना ज़्यादा बने, आप लोग जड़ी बूटी का ही उपयोग करें तो ज़्यादा अच्छी बात है। अब जब नहीं होता है तो फिर तो आपको अंग्रेज़ी दवाई का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। जहाँ तक बने तो जड़ी बूटी से ठीक हो जाए, बहुत अच्छी बात है, और नहीं तो फिर आखिरी इलाज तो एलोपैथिक है ही। नर्मदे हर।
जैसा कि महाराज जी ने बताया कि यहाँ पर नर्मदा के तटों के किनारे पाए जाने वाली अद्भुत और चमत्कार, उन्होंने जैसे बेकला बेकला का पेड़ आपने देखा होगा जंगलों में, हमारे यहाँ नर्मदा के घाटों के किनारे काफ़ी मात्रा में पाया जाता। बेकला की पत्ती अगर आप देखेंगे तो काफ़ी मोटी,
कांटे में से पत्ती निकलती, कांटे से ही पत्ती निकलती।
कांटा, इसमें कांटा भी पाया जाता है, कांटे से पत्ती निकलती है। ये देखो, ऐसी डंडी लाल भी रहेगी और हल्के सी इसमें कांटे पाए जाएंगे। इस तरीके से आप देखेंगे बेकल और बेकला के नाम से ये बहुत अच्छी औषधि है और सनातन धर्म ग्रंथों में ऋषियों के द्वारा इस पे बहुत बड़े बड़े लेख भी हैं। लोगों ने इनके विषय में बहुत सारी जानकारियाँ भी हैं। चूँकि आज माँ नर्मदा का तट और यहाँ की जड़ी बूटी को अद्भुत और चमत्कारी, मतलब खाते ही आराम मिल जाए। जैसे सर जी ने बताया कि हमको कि बेकल की पत्ती क्यों खाना चाहिए और कैसे इसका बेकल का क्या क्या उपयोग है, कैसे आप इसको खाएं। इसके आप पंचांग का भी उपयोग कर सकते हैं, जड़, पत्ती, छाल, और इसके पूरे पंचांग काम आता है, क्योंकि पत्तियों ज़्यादा ज़्यादा आप ज़्यादा पेड़ को ना नुकसान करें, पत्तियों को उपयोग करेंगे तो ज़्यादा आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। बेकल हमारे यहाँ पर काफ़ी मात्रा में पाया जाता है और बच्चों के जब खांसी एकदम बलगम जम जाता है तो बलगम को ये ढीला करती है सीधे सीधे, इसका काम यही है। तो आप सभी इस चैनल के माध्यम से निरंतर आप सभी को आपके लिए हित के लिए ये चैनल के माध्यम से बार बार जड़ी बूटियों की जानकारी देते हैं, ताकि एलोपैथिक दवाइयों मैं साइड इफ़ेक्ट से बचने के लिए सीधा सीधा इसका ये चैनल का माध्यम है कि हम ज़्यादा ज़्यादा जड़ी बूटियों का उपयोग करें, क्योंकि जड़ी बूटी कभी नुकसान नहीं करती है। और कोई भी जड़ी बूटी अगर आप लेते हैं, खाते हैं तो पहले वैद्य की सलाह ले लें, किसी से सलाह ले लें, ताकि आपको कोई इसका कितनी मात्रा होना चाहिए। इसकी ढाई पत्ती, जैसे बाबूजी ने बताया कि ढाई पत्ती का उपयोग करते हैं। और यहाँ पर और भी बहुत सारी जड़ी बूटियाँ हैं। आगे की आप देखेंगे, यहाँ पर अभी सोना पत्ती एक लगी हुई है और जंगल भीगड़ जंगल का एरिया है जी, माँ नर्मदा के तट में है। बहुत ख़तरनाक ख़तरनाक यहाँ पर खाइए हैं। और तेंदू पत्ता देखो आप, यहाँ लगा हुआ है। ये सोना सोना पत्ती के नाम से आप इसको सभी लोग जानते हैं। और सोना पत्ती अगर आप देखेंगे तो छोटी छोटी सी पत्ती पाई जाती है, इसमें फली भी होती है। सोना पत्ती की ज़्यादा ज़्यादा दो दो इंची या तीन इंची करीब तीन इंची की इसकी पत्ती होती है। सोना पत्ती तांत्रिक उपयोग में ज़्यादा इसका महत्व है। आदिवासी लोग इसका ज़्यादा तंत्र में उपयोग करते हैं। घर ग्रह शांति के लिए भी इसका पंचांग, इसकी जड़ पत्ती, इसकी धुनी बनाई जाती है। और जब हमारे यहाँ नवरात्रि, गुप्त नवरात्रि आती है और नवरात्र, नवरात्रि पर्व आते हैं, चैत की नवरात्रि आती है तो इसकी पत्तियों का बड़ा महत्व दिया गया है। ग्रंथों में इसका बड़ा उल्लेख भी है कि कैसे इसको घर की शांति सम, समृद्धि के लिए, धन की धन की प्राप्ति के लिए लोग नाना नाना प्रकार के इस पे उपयोग करते हैं। इस पत्ती का सीधा सीधा यही है, अगर आप इसको गौर से देखें तो इसमें जाली पाई जाती है। ये देखिए, और ये इसकी ये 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 देखिए, इसकी मोटाई ज़्यादा ज़्यादा बड़ी चौड़ी नहीं होती, बिल्कुल छोटी इसका आकार होता है। ये अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा ज़्यादा दो से ढाई इंच करीब होती है, ये इससे बड़ी पत्ती नहीं होती। यही सोना पत्ती के नाम से हमारे ग्रंथों में इसके उल्लेख भी है, बड़ी चमत्कारी है। और ताकि अभी यूट्यूब के माध्यम से ये दिखी, हमने आप सभी को बताया, और आप इसके ज़्यादा ज़्यादा उपयोग भी करें और लोगों को इसकी जानकारी दें। एक पत्ती के विषय मैं कहते हैं कि इसको अगर आ, आप दरवाजे पे फ़ोटो फ्रेम के साथ अगर इसको लगाएंगे तो बाहरी बाधा जो होती है, नकारात्मक ऊर्जा होती है, जैसे बच्चों को नज़र लगना, इसकी लकड़ी का भी आप उपयोग कर सकते हैं। इसकी लकड़ी का माला बना सकते हैं आप, इसकी लकड़ी माला बना के इसमें छेद करके बच्चों को या बड़ों को भी इसको अगर गले में डाल डालेंगे। संत महात्मा तो हमेशा पहनते हैं, इनका उपयोग ज़्यादा करते हैं। और चूँकि ग्रंथों में इसके ज़्यादा उल्लेख नहीं है, लेकिन कभी-कभी जो परिक्रमा, नर्मदा परिक्रमा करते हैं तो कभी हम लोग पूछते हैं कि दादाजी जी किस चीज़ की जड़ी आप पहने, तो बताते हैं कि भाई इसमें बताते हैं कि सोना आ, सोना की सोना के जो पेड़ होता है, सोना पत्ती के नाम से उस पेड़ की ये डाली है। तो वो बताते हैं कि बड़े महत्व की चीज़ें हैं और ज़्यादा इसका आप लोग उपयोग करें।
ताकि आप निरोग रहें, आप धनवान हों और ग्रह शांति भी रहे। तो उद्देश्य चैनल का यही है। अब आपको हम लेके चल रहे हैं थूहा। थूहा, थूहर एक ऐसी प्रजाति है जो हमारे यहाँ काफ़ी मात्रा में है। जब पूरे पूरे देश में, पूरे भारत में, पूरी दुनिया में जब कोविड आया, कोविड से बचने के लिए एक बहुत ही अच्छी उपयोगी दवाई थी जिसका नाम था थूहा। थूहा थूहा वलगम को साफ़ करता है। सीधा सीधा इसका काम है वलगम, डबल निमोनिया, छाती में वलगम जमना, उसके काम की औषधि है ये। और क्या होता है जंगलों में और सब जगह लगी हुई है, लेकिन जानकारी ना होने के कारण उपयोग नहीं इसे कर पाते। इसमें देख लीजिए, अभी इसमें मौका भी है, इसमें पत्तियां आ गई हैं, पत्तियां आ गई। इसका पत्तियों का उपयोग हम आपको बता रहे हैं, हम वीडियो वहीं तक लेके जा रहे हैं आपको, क्योंकि ये हमारे बंदर कूदनी का पीछे वाला हिस्सा है। अगर आप गौर से देखेंगे तो नाव वगैरह यहाँ चल रही हैं बंदर कूदनी में। देखिए यहाँ गौर से मैं दिखा रहा हूँ आपको, अगर दिख जाए थोड़ा सा आपको, तो यहाँ से दे नौका विहार का एरिया है। ये देखिए यहाँ पर बोट चल रही है और यहाँ पर सैलानी वगैरह टूरिस्ट लोग यहाँ पर आते हैं, दूर दूर से, हमारे हिंदुस्तान से, विदेशों से यहाँ पर आते हैं। ये देखा हमने आपको दिखाया थूहा, थूहा, थूहर के नाम से जाने वाली जड़ी बूटी। ये देखिए थूहा हमारा इस प्रकार से होता है। अगर इसको आप तोड़ेंगे तो इसमें थूहर के विषय में काफ़ी हमने इसके वीडियो, एक पचमढ़ी का भी हमने एक वीडियो आपको डाला था, मोटा हुआ, इसकी छाल काफ़ी मोटी होती है। क्योंकि अब तो अभी तो ये दस बारह पंद्रह साल का पौधा है, लेकिन अभी ये जब सौ साल के बाद ये अपने आप इसकी पत्ते, ये छाल छोड़ने लगते सौ साल के बाद। और बड़ा अद्भुत और चमत्कारी पेड़ है। लोग इसके पंचांग का उपयोग भी कर लो आप। इसकी पत्तियों को जिन बच्चों को, जो छोटे बच्चे होते हैं, छोटे बच्चों में कभी आपने देखा कि डबल निमोनिया की शिकायत हो जाती है, तो अगर आप इसके पत्ती को तवे में, गरम तवे में सेंक लीजिए, पत्ती को एक बूंद माँ के दूध के साथ अगर देंगे तो तत्काल तत्काल आपको बच्चे का, जो बच्चा चाहे ए, ए, एक महीना का हो, दो महीने का हो, तो अगर आप ले लेंगे इसकी पत्तियों का अर्घ माँ के दूध के साथ में, तो तत्काल ये ये देखिए दस बीस पच्चीस मिनट में वो डबल निमोनिया की शिकायत ख़त्म हो जाएगी। साथ ही साथ अगर आपको बच्चे को छाती, गले में और पीठ पे लगाएंगे, इसका तेल बना लें, सरसों के तेल में इसकी पत्तियों को बॉयल कर लें, धीरे धीरे मद्दी मद्दी आँचों में इसको सेक के और तेल बना लें और हल्का सा कुनकुनो करके आप रोज़ माँ और बच्चे को, जो डिलीवरी वाली माता है उनके लिए भी फ़ायदेमंद है। अगर बच्चे को दूध पिलाती हैं तो बच्चे को सर्दी हो जाती है, जब सर्दी माँ को रहेगी तो बच्चों को उसके दूध में आ जाएगी, तो माँ को भी लगाना है साथ साथ और हमारे बच्चे को भी लगाना है। तो जी कैसी जानकारी लगी उसको ज़रूर आप कमेंट करें, लिखें और अधिक जानकारी के लिए कोई भी आपको इसके विषय में जानकारी चाहिए तो मेरा नंबर है nine three zero triple two one five one one. मैं जबलपुर से कोमल रैकवार। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।